साथियो, क्या आप कभी कल्पना कर सकते हैं कि आप महीने भर बिजली का उपयोग करें और आपका बिजली बिल आने के बजाय आपको बिजली के पैसे मिलें? सौर ऊर्जा ने ये भी कर दिखाया है। आपने कुछ दिन पहले देश के पहले सूर्यग्राम गुजरात के Modhera की खूब चर्चा सुनी होगी। Modhera सूर्यग्राम के ज्यादातर घर सोलर पावर से बिजली पैदा करने लगे हैं। अब वहाँ के कई घरों में महीने के आखिर में बिजली का बिल नहीं आ रहा, बल्कि बिजली से कमाई का Cheque आ रहा है। ये होता देख अब देश के बहुत से गाँवों के लोग मुझे चिट्ठियाँ लिखकर कह रहे हैं कि उनके गाँव को भी सूर्यग्राम में बदला जाए। यानी वो दिन दूर नहीं जब भारत में सूर्य ग्रामों का निर्माण बहुत बड़ा जनआंदोलन बनेगा और इसकी शुरुआत Modhera गाँव के लोग कर ही चुके हैं। आइए Mann Ki Baat के श्रोताओं को भी Modhera के लोगों से मिलवाते हैं। हमारे साथ इस समय फोन लाइन पर जुड़े हैं श्रीमान विपिन भाई पटेल। विपिन भाई नमस्ते। देखिए, अब तो Modhera पूरे देश के लिए एक मॉडल के रूप में चर्चा में आ गया है, लेकिन जब आपको अपने रिश्तेदार, परिचित सब बातें पूछते होंगे तो आप उनको क्या बताते हैं, क्या फायदा हुआ?
सर लोग हमारे को पूछते हैं तो हम कहते हैं कि हमारे जो बीज बिल आता था, लाइट बिल, वो अभी जीरो आ रहा है और कभी सत्तर रुपये आता है, पर लेकिन हमारे पूरे गाँव में जो आर्थिक परिस्थिति है वो सुधर रही है।
यानी एक प्रकार से पहले जो बिजली बिल की चिंता थी वो खत्म हो गई।
हाँ सर, वो तो बात सही है सर। तो अभी तो कोई टेंशन नहीं, पूरे गाँव में सब लोग को लग रहा है कि सर ने जो किया तो वो तो बहुत अच्छा किया है, वो खुश है सर, आनंदित हो रहे हैं सब।
अब अपने घर में ही खुद ही बिजली का कारखाना के मालिक बन गए, खुद का अपना घर के छत पे बिजली बन रही है।
हाँ बात सही है सर।
तो क्या ये बदलाव जो आया है उसकी गाँव के लोगों पे क्या असर है?
सर वो पूरे गाँव के लोग वो खेती कर रहे हैं, तो फिर हमारे को बिजली की जो झंझट थी तो उसमें मुक्ति हो गई है। बिजली का बिल तो भरना नहीं है, निश्चित हो गए हैं सर।
मतलब बिजली का बिल भी गया और सुविधा बढ़ गई।
झंझट भी गया सर। और सब जब आप यहाँ आए थे और तो थ्री डी शो जो यहाँ उद्घाटन किया तो इसके बाद तो Modhera गाँव में चार चाँद लग गए सर। और वो जो सेक्रेटरी आए थे सर, तो वो गांव फेमस हो गया सर।
जी जी, या यूएन के सेक्रेटरी जनरल उनकी खुद की इच्छा थी। उन्होंने मुझे बड़ा आग्रह किया कि भाई इतना बड़ा काम किया है तो मैं वहाँ जाके देखना चाहता हूँ। चलिए विपिन भाई, आपको और आपके गांव के सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत-बहुत शुभकामनाएं और दुनिया आप में से प्रेरणा ले और ये solar energy का अभियान घर-घर चले।
ठीक है सर, हम लोगों को बताएंगे कि भाई सोलर लगवाओ, आपके पैसे से भी लगवाओ तो बहुत फायदा है।
हाँ, लोगों को समझाइए। चलिए बहुत-बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद भैया।
Thank you sir, thank you sir, मेरा जीवन धन्य हो गया आपसे बात करके।
विपिन भाई का बहुत-बहुत धन्यवाद। आइए अब Modhera गांव में वर्षा बहन से भी बात करेंगे।
हेलो, नमस्ते सर।
नमस्ते, नमस्ते वर्षा बहन, कैसी हैं आप?
हाँ, बस अच्छे हैं सर, आप कैसे हैं?
मैं बहुत ठीक हूँ।
हम धन्य हो गए सर आपसे बात करके।
अच्छा वर्षा बहन, आप Modhera में, आप तो एक तो फौजी परिवार से हैं,
हाँ। फौजी परिवार से हूँ मैं, आर्मी एक्समैन की वाइफ बोल रही हूँ सर।
तो पहले हिंदुस्तान में कहाँ-कहाँ जाने का मौका मिला आपको?
मुझे राजस्थान में मिला, गांधीनगर में मिला, कटरा का जो जम्मू है वहाँ पर मिला मौका साथ में रहने का, बहुत सुविधा वहाँ पर मिल रही थी सर।
और ये फौज में होने के कारण आप हिंदी भी बढ़िया बोल रही हो।
हाँ सीखा है सर।
<laughs> मुझे बताइए, Modhera में जो इतना बड़ा परिवर्तन आया, ये सोलर रूफटॉप प्लांट आपने लगवा दिया, जो शुरू में लोग कह रहे होंगे तब तो आपको मन में आया होगा ये क्या मतलब है, क्या कर रहे हैं, क्या होगा, ऐसे थोड़ी बिजली आती है, सब बातें हैं कि आपके मन में आई होगी।
हाँ।
अब क्या अनुभव आ रहा है, इसका फायदा क्या हुआ है?
बहुत सर फायदा तो फायदा ही फायदा हुआ है सर। हमारे गांव में तो रोज दिवाली मनाई जाती है आपकी वजह से। 24 घंटे हमें बिजली मिल रही है, बिल तो आता ही नहीं है बिल्कुल। हमारे घर में हमें हमने इलेक्ट्रिक सब चीजें घर में ला रखी है सर, सब यूज कर रहे हैं हम आपकी वजह से सर। बिल आता ही नहीं है तो हम फ्री माइंड से सब यूज कर सकते हैं ना।
ये बात सही है, आपने बिजली का अधिकतम उपयोग करने के लिए भी मन बना लिया है।
बना लिया सर, बना लिया। अभी हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, हम फ्री माइंड से सब जो वॉशिंग मशीन है, एसी है, सब चला सकते हैं सर।
और गांव के बाकी लोग भी खुश हैं इसके कारण।
बहुत बहुत खुश है सर।
अच्छा, ये आपके पतिदेव तो वहाँ सूर्य मंदिर में काम करते हैं, तो वहाँ वो जो लाइट शो हुआ, इतना बड़ा इवेंट हुआ और अभी दुनिया भर के मेहमान आ रहे हैं,
दुनिया भर के फॉरेनर आ सकते हैं और सर आपने वर्ल्ड में प्रसिद्ध कर दिया है हमारे गांव को।
तो आपके पति को अब काम बढ़ गया होगा, इतने मेहमान वहाँ मंदिर में देखने के लिए आ रहे हैं।
अरे कोई बात नहीं, जितना भी काम बढ़े सर कोई बात नहीं, इसकी हमें कोई दिक्कत नहीं है हमारे पति को, बस आप विकास करते जाओ हमारे गांव का।
अब गांव का विकास तो हम सबको मिलकर के करना है।
हाँ हाँ सर, हम आपके साथ हैं।
और मैं तो Modhera के लोगों का अभिनंदन करूंगा क्योंकि गांव ने इस योजना को स्वीकार किया और उनको विश्वास हो गया हाँ, हम अपने घर में बिजली बना सकते हैं।
24 घंटे सर हमारे घर में बिजली आती है और हम बहुत खुश हैं।
चलिए मेरी आपको बहुत शुभकामनाएँ हैं। जो पैसे बचे हैं इसका बच्चों की भलाई के लिए उपयोग कीजिए। उन पैसों का उपयोग अच्छा हो ताकि आपका जीवन को फायदा हो। मेरी आपको बहुत शुभकामनाएँ हैं और सब Modhera वालों को मेरे नमस्कार। साथियो, वर्षा बहन और विपिन भाई ने जो बताया है, वो पूरे देश के लिए, गांवों, शहरों के लिए एक प्रेरणा है। Modhera का ये अनुभव पूरे देश में दोहराया जा सकता है। सूर्य की शक्ति अब पैसे भी बचाएगी और आय भी बढ़ाएगी।